हेलो दोस्तों, स्वाल थे आपका हमारी यूट्यूब चैनल में, मिरा नाम जगत है और आप देख रहे हैं IT Solutions by IT Professionals दोस्तों, गर्मियों के दिन चल रहे हैं और पंखे भी गरम हावा फैंक रहे हैं ऐसे में हमने एक Window AC लेने की सूची और पहुंच के चंडियर की मार्केट में और वहां से ले आई LG का डे टन का 3 स्टार रेटिंग वाला Window Inverter AC दोस्तों, AC में Inverter Technology को अभी तक LG नहीं इंट्रोड्यूस किया है जबकि Maximum Split AC आजकल Inverter Technology के साथ ही आ रहे हैं यहां आपको बता देना चाहूंगा कि Inverter एक ऐसा फीचर है जिसे AC के लिए बनाया गया है जिससे हमारी electricity consumption थोड़ी कम होती है और बहतर cooling भी मिलती है तो आईए जल्दी से करते हैं रॉक्सिन विंडो एसे की आईए तो दोस्तों यह रहा हमारा LG का Air Conditioner Dual Inverter Technology के साथ 7399-0 इसका MRP है पर यह हमें 34,000 का पड़ा है तो आई जल्दी से फड़ा-फड़ से इसको खोल लेते हैं इंस्टॉलर हमारे पास पहुँच चुके हैं और खोल देते हैं इसको जल्दी से तो यह देखिए सबसे पहले हमें उपर देखने को मिलता है इसका Remote Control और इसकी Battery Cell जो साथ आते हैं और Instruction Manual और यह देखिए यह साथ में इसका Water Outlet का एक सिस्टम है इसको बाद में लगाएंगे यह रहा हमारा Remote वाइट कलर का और यह रहा इसका दोस्तों फ्रंट का पैनल जो की Inverter AC के फ्रंट में लगएगा इसको बाद में दिखेंगे तो आइए फटपट से एंबोक्सिंग करते हैं अपने Inverter AC की इस तरह से पैकिंग दे हुई है अब एक काटन पूरा उपर उठ जाएगा इस तरह से यह देखें तो इसको हम साइड में रख लेंगे अभी दोस्तों यह देखिए यह रहा अपना Inverter AC दोस्तों इसको अच्छली उपर ले जाते हुई हमारा टॉप लोग पर ले आए हैं तो थोड़ा सा इसके फिंड जो है थोड़े से मुड़ गए हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ऐसी चोटी बोटी दिक्कते ट्रांस्पोर्टेशन में आती रहती है कोई घबराने वाली बात नहीं है तो यह रहा अपना AC यह रहा इसके साइट लुक यह इसकी कैबिनेट खोल जाए थोड़ा सा देखिए फिंड मुड़ गए हैं यहां से जो की कॉपर के होते हैं बड़े नाजुक चीज है यह तो कोई दिक्कत परिशानी वाली बात नहीं है और यह देखिए यह रहा हमारा फ्रंट का पैनल PCD के साथ यह देखिए इसमें एर के लिए वेंटिलेशन के लिए नीचे और राइट साइड में दिये हुए हैं वेंटिलेशन एर क्रॉसिंग के लिए और 3 स्टार रेटिंग के साथ है देख सकते हैं आइसर 3.26 रेटिंग के साथ है और यह रही हमारी विंडो जहां पर इसे इंस्टॉल किया जाना है तो सबसे पहले इसकी जो ग्लोहे की ग्रिन लगी है वो निकाली गई है बड़ा ही टाइम लगा हमें इसको निकालने में तो एक लास्ट निकाल ली और थोड़ा सा विंड अब इसको कवर को चार्श कुरू होते हैं साइड में वो खोल के हमने इसको अलब कर लिया है यह देखिए यह वाला हिस्सा हम पहले हमारी विंडो में इंस्टॉल करेंगे इस तरह से काफी मशक्कत के बाद तकरेबन दो घंटे लग गए एट लास्ट हमने इसको इस्टॉल कर लिया इलेक्ट्रिशन को बुलाके वाइरिंग कर वाली और यह देखिए हमारा एसी चल पड़ा और बहतरीन कोलिंग के साथ है जबरदस कोलिंग है इसकी इसमें कोई शक नहीं है कि देख सकते हैं अब डाउन करने के लिए और एलजी की ब्रांडिक फ्रंट में ड्यूल इंवर्टर के साथ ओपर हमने कवरिंग के लिए इसको प्लाई के साथ कवर कर दिया है बाद में प्रॉपर वाइरिंग हम बाद में करेंगे तो अभी के लिए अपना एसी चल है फिट हो गया है तो दोस्तों यह था एलजी का इंवर्टर डूल इंवर्टर रेसी जिसे हमने 34,000 का परचीज किया है लोकल मार्केट चड़िगर से ही तो कैसा लागा दोस्तों आपको यह वीडियो कमेट करके हमारे बताएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजे हमारे चैनल को और बैल आइकन को दबा दीजिए ताकि आने वाले हाँ थरस्टी को वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके तो मिलते हैं जल्दी ही एक नए बीडियो को साथ तब तक रखिये अपना बेस्ता कया धन्यवाद